फाइनली जो फाइनल स्टेज है पीक मार्जिन का वो कल से लागू हो जाएगा, यानी कि जो 100% मार्जिन है अब आपको कल से वो रखना पड़ेगा। देखिए, सबसे पहले तो पीक मार्जिन का मतलब ये है कि जो मैक्सिमम मार्जिन है वो, अब इससे मतलब कैसे निकाला जाए। दिसंबर के पहले होता यह था कि अगर आपको इंट्राडे पोजीशन लेना है या फिर कोई पोजीशन लेना है और अगर समझिए एक लाख का अगर आपके लिए कोई स्टॉक आप ले रहे हैं और उसके लिए मार्जिन की रिक्वायरमेंट समझो तीस परसेंट के आसपास है, लेकिन आपका ब्रोकर आपको करीब दस परसेंट के आसपास की रिक्वायरमेंट से ही पूरा जो ओवरऑल पोजीशन है वो लेने की अनुमति दे देता था। हालांकि ये इंट्राडे होता था और दिन के एंड में जाके इसको स्क्वायर ऑफ करना पड़ता था। तो इसके लिए कहीं ना कहीं एक्सचेंजेस को पता नहीं चलता था कि मार्जिन रिक्वायरमेंट कितनी है और आप कितना दे रहे हैं, और इसी को कहीं ना कहीं संभालने के लिए इसके लिए पीक मार्जिन का जो सिस्टम है वो लाया गया था। और पीक मार्जिन का मतलब ये है कि अब जो ओवरऑल एक्सचेंजेस है या फिर जो आपके C D S L, N S D L जैसे लोग हैं वो आपके अकाउंट में दिन में चार बार देखेंगे कि किस तरह का मार्जिन रिक्वायरमेंट आपके पास है, आपकी रिक्वायरमेंट है, और उसमें से जो सबसे ज़्यादा मार्जिन रिक्वायरमेंट है जिस ट्रेड में उसको आपका पीक मार्जिन माना जाएगा और आपको दिन भर उसको मेंटेन करना पड़ेगा। दिसंबर में इसका 25% मेंटेनेंस आपके लिए अनिवार्य कर दिया गया था, उसके बाद मार्च में 50% अनिवार्य किया था, उसके बाद इसमें जून में 75% अनिवार्य किया गया था और अब इसमें 100% अनिवार्य किया जाएगा। यानी कि जो पीक मार्जिन है उसका 100% आपके पास रहना ही चाहिए। अगर वो पीक मार्जिन से कम मार्जिन आपके अकाउंट में है तो आपको कहीं ना कहीं पेनल्टी लगेगी। और ये सिर्फ इंट्राडे नहीं बल्कि आपके एफ एन ओ ट्रेड्स में भी इसी को लागू किया जाएगा। और देखिए, इसका इम्पैक्ट जो है वो सबसे ज़्यादा जो खासकर इंट्राडे पोजीशंस लेते थे, खासकर जो M I S, B O, C O type के प्रोडक्ट्स थे, जो कि खासकर आपको जीरोधा जैसे जो you know discount brokers है वहाँ मिलते थे, जहाँ पे आप पोजीशन ले लेते थे और दिन के दौरान ही काट देते थे ताकि मार्जिन का पता ना चले। लेकिन अब ऐसा होगा नहीं, अब आपको जो पीक मार्जिन है उसका हंड्रेड परसेंट रखना पड़ेगा। तो इसका सीधा इंपैक्ट जो है इंट्राडे ट्रेड पे होगा। हालांकि क्योंकि इसके लिए टाइम काफ़ी दिया गया, दिसंबर से चल रहा है, तो लोग कहीं ना कहीं इसके लिए प्रिपेयर्ड है। तो मेरे ख्याल से मार्केट पे इतना इंपैक्ट नहीं होगा। लेकिन हाँ, अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो कॉशियसली ट्रेड करना, क्योंकि अगर आपकी मार्जिन रिक्वायरमेंट से कम रहा तो आपको पेनल्टी जो है वो लग सकती है। तो ये आपको याद रखना है।